यदि CLC में पहुंच गए आप तो आपको सोचने के जरूरती नहीं है पर जो बोस बता रहे हैं रूटीन से कि आपको यही करना है वो आप यदि करते जाते हो और आपका CLC के परती पक्का है विल्कुल है विश्वास तो आप सलेक्ट जरूर होगे बस बोस का जो 45 होता है श की वो डौक्तर बिलग है दोस्तों दोस्तों नमस्कार मापका अपना श्रावण गोरोव परिवार गोरो ग्वाव गोरोव पत की गोरोव यात्राध जहां मैं कोips सबीस तस तोट परिवारा है इस जानदुवा गाव हैस सच्बाउट चूरूब डिस्ट्रिक को सीक्र के ब रिसितिकृ का नाम आते हैं हमारे दिमाग माता है कि थोड़ा बैक्वरड है बैजू जीन Hm, सीकर वाड अपने आपको कहई आडवास मांते है और चूरू की बात आते हैं मांतना है já को कूछ बैक्वरड है लेकिन दोस्तों बैक्वरड कोई नहीं है बैकवर्ड वो है जहां प्रोपर आपको संस्ताइं नहीं मिलें हर गाउं में टैलेंट होता है हर गुदुरी के लाल होते हैं हर जौंपडियों में खोपडियां बैटी होती है उन जौंपडियों में खोपडियों को प्रोपर महुल दिया जाए प्रोपर वातावन आजाए दस बेटे बेटियां और वो एक ही परिवार से आपने एक बात मैसूश कियोगी से कल मैं जिस गाव में था कल हम लाटनू थे तो आप जो को मैं रेगर बस्ती बैठाता हूं महाँ छे सेलेक्शन थे एक रेगर बस्ती से ऐसे मैं होपारडी गया पालिवार परिवार के दस सेलेक्शन थे ऐसे मैं जब दोलपूर के बाड़ी में गया तो मिना परिवार से साथ आठ सेलेक्शन है एक बाता मैसूश करना जो परिवार जुड़ जाते हैं सीलसी के साथ वो विश्वास कर लेते हैं वो फिर इधर उधर कहीं गुमते नहीं हैं वो कहीं में हुआ फिर वेटरी छोड़के दूबरा सीलसी जोइन किया उसके बाद यहां से बचा गया कपिल खिचड कपिल खिचड जो एमनाइटी जेपूर से है तीसरे फिर अंकीता बविता गई जो मेरी बांड़ जी है यह भी दोनों बविता मनिशा दोनों 2013 में गए उसके बा जोड़े हैं फैसे पिस्पोदा नाम किया है तो वहीं अपने लिए डोक्टर होता किया सव अपने लिए तो उस Ohio दोर्णभी Craux के पास ट्वल्थ तो पास होगी बच्चोंगी आप डोक्टर बनाने का है तो बोस का यही था कि आप तो यहाँ छोड़ जाओ डोक्टर बनेंगे जुरूर बनेंगे फिर 2012 में जालावाड मेडिकल कोलेज मिला मेरे को तो यह कहना चाहूंगा इसके बारे में तो बाकी जो बच्चे त्यारी करते हैं उनको एकी संदेश देना चाहूंगा कि आप जो ट्रेक है वो यही पकड़ लेंगे तो आपको दुबारा ट्रेक पर आने की जूरत नहीं उससे आगे वाल ट्रेक पर अपने आप ही चले जाएंगे यही दिसी एलसी में पहुंच गए आप तो आपको सोच पक्का विल्कुल है विश्वास तो आप सेलेक्ट जरूर होगे यह सो प्रसेंट गारंटी है मैं गया सुक विर गया मनिशा गई बवीता गई कमलेस गया जो आठ डोक्टर हैं वो से जुड़े रहे जो त्यारी कर रहे हैं उनको यही कहना चाहूंगा कि जो बोज टेस्ट कि टेस्ट कभी नहीं चोड़ना है आप टेस्ट दे माइनर हो मेजर हो जो भी टेस्ट है उसको एक को भी मिश ना करें वहीं आपका सेलेक्शन शोर करेगा और रिंक भी जुरूर बढ़िया एक शेक्योर करोगे आप और अच्छा कोलेज मिलेगा आपको सबसे पहले इन द केवल वो ही इनसान याद कर सकता है जिसके नजर के अंदर ये मंजल वहां पहुंचने लिए के लिए तयार रहता है मेरे घर नजदीक है उस घर के अंदर मनायट को 12 बज़े तक पढ़ाता था और केवल पहले बेच में साथ बच्चे थे और इन बच्चों को साथ बज़े बाक में बाता है मिल्टरी की तरह है कि इन बच्चों को चेक क्या जाए बारा बज़े बात है वेदरी दियार स्टीडिंग और नोट ये पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि यह तो घरवाले तो सोगे तो में वहां से यह आकर के दोनु बच्चे जो इतने से याद है मुझे और तारफण यह वोल ना था या जल्दी से चाय बढ़ा ले एक चेप्टर पढ़ लेते हैं क्या बात है कि और मैं क्या क्या पिछे से यहाँ इस खिड़की के नीचे बैठ गया मैं देखता हूं यह क्या करते हैं दूनों ने चैपना seven चैपी मैं एक होंटा तक वेटा रहां और यहए गंता तकुमें एक हांटे करते रहे फिर उट करके मैंने कमरे के अंदर गया पेटे क्या कर रहे हो कि दादो जी पढ़ रहे हैं तुम लोगों को कौन रोक सकता है डॉक्टर बनने के लिए डॉक्टर बनने से तुम लोगों को रोक कौन सकता है मैंने उस दिन ये धारली मन में कि रामचंदर जी टोरू जी डॉक बनाएं नेल बनाएं लेकिन खुदा मेरों को इतनी ताके दे दे कि इन दोनु बच्चों को यथा स्थार पर पहुंचा दूं कि उनको कोई ऐसा गुरू मिल जाए सरवन जी जैसा जिकी वो डॉक्टर बन जाए लेकिन अब करता हूं मेरे मन में 15 अगस्त के दिन यह गोषणा करता रहता था मेरे विजाले से डॉक्टर निकलेगा लेकिन एसे भी गाऊं में अजीज आदमी में होते हैं यार पागल होगा फोजी कहां डाक्टर यार यह कुछ को पता है नहीं डॉक्टर कहां तो यह कैसे बन सकता है रामचंदर जी बच्चे दोनों दोस्य उपास की ताराजन जी के 99 परशेंट थे साइसकर्थ के अंदर इंग्लिश मीडियों पढ़ते वे 99 प कभी में तो बेदान में हारते नहीं हैं तेरे मनमाया वैसे खड़ा कर ले चाहे उस दिन से दशी उपास गएकी और दशी उपास करने के लिए पिरिये बिपाव को इन दोनु बच्चों को एक हैंक है नोह लेंगे हम दोनों गए तो सरु जीन कहा कि हमने बंदल एड्मिशन के लिए पाई कर बात कि तो लेके बारिक लेकर कर लेकर हम दोनों आगे फिर चलेगे हम दूसरी सहिस्ता में वहां सहिस्ता वो नहीं नहीं खुली थी तो वहाँ उन्होंने पैसम की बारगे नहीं करने लगा तो भारा के रामचंदर जिन कहां बोल क्या करना है मैं को सुरुण जी के पास चलेंगे और कहीं नहीं चलेंगे अगर एक लाख रूपय अगर दो लाख रूपया लाख रूपय भी तनका देनी पड़ेंगी द्यापक को तो सब्सक्राइब और अपने बच्चों को द्यापक की कमी नहीं मिलेगे कि किसी भी सूर्थ में नहीं मिलेए हम वापस चलेगे तो मां अगर के सब्सक्राइब कहा कि ये दो बच्चे है राम जन्द जी भाई ये भाई का लडगा दोनुं दोनों ने हेंडावर कर दिया हेंड़र करने कबाद सर्वन जिने कहा मैं कितने पैसे चीए रही से होनगे सर बता बोश कागज को पड़ लिए को बढ़ लिए टो है मैं तो मैंने का ये तो या दिशने चोग पना रिक है है आपने खिक रहे हैं वह स्चाहें तो उनने कहा कि काज़ लिख दो उतने पैसे लगेंगे में कागज पर लिखी दे दिया फिर आप जंदर जी हमने बार उपले कितना लिखा है मोयार ठीक लिखा है गल्स ने लिखा अब दोस्तों ये है उसके बाद में ये जैसे बोस ने बता दिया कि कि इस तरह से बच्चों को आज एक ये पहलों मत सोचों कि या डोक्टर है या इ यह है तो बढ़िया बात है और अगर बढ़िया नहीं हो गवाला अच्छा नहीं है तो कहीं कहीं नुक्षान करके पहुंचाएगी वह आप मैं स्यल्सी कोई प्रसंसा नहीं कर रहा हूं इसी के लिए लेकिन मेरा तो सपना साकार करने वाला स्रवन जी चोदरी ही है मेरी जिन्दिकी के अंदर मैं जो सपना कर रहा था कि मेरा सपना साकार बगवान करे तो मुझे बगवान ने स्रवन जी रिखा बगवान आज मेरे लिए स्रवन जी है एक और छोटा सा पहलू कहना चाहूंगा कि ये इतरे सक्त आदिमी है वैसे तारा तन्न बदमाशी की द बॉद बच्चा सेलेक्ट होना चाहिए को कहीं से शिकाहिद में कियों मुझे रामचंद्र जी पर बिश्वास था कि मैं कह दिया वो से पार है कि अब में सबसे दूसरी दिवाद डॉक्टर की कहना चाहते हूं आप पहलो सोचिए कि एक डॉक्टर को लग भग पिचाशी लाग पिचाशी जार रिप्यत्र का मिल रही है मेरा सोचना यह नहीं कि इस गर में डॉक्टर उडा चाहिए पिचाशी जार रुपिया लग बग 2 तो साल कर तेन साल के बात 1 लाग रुप्या मेरी साथ से सियंता से पर पंदरा बचे निकल brushed पंदरा बचे यह और डॉक्टर और एरवर्स और इडियन तो अलग है वो अलग है अब एक डॉक्टर की पंदर एक लाग रिपे अतनका है तो आप यह सोचें कि बारा डाक्टर होगे तो कि दस डाक्टर होते हैं उनके दस लाग रुपे हो गई दस लाग को बारा से मल्टिपला एक करोड़ बीस लाग रुपे गाओं की आई हो गई यह बहुत पर बाद करें हुआ है एक करोड़ पीस लाग साल के खाउं के इंदर आई हो गई इसका मतल़ा है घाउं को कोई नुक्सान नहीं है और अब तो और ही दनाडे होगा मैं ज़्यादा नहीं कहते हुए बहुत ज़्यादा समय ले लिया मैं आपका बगवान के रूप में आपका दर्शन करना चाहता हूं सबसे पहले शुक्वीर खिचड ए आई पीम टीम दो सो पैंतारीस रहे हैं मैं यह करना चाहता हूं कि बच्चा प्रोपर जगह पहुंचे और यह आप देखना 2007 की बात कर रहे हैं बिल्कुर मैं थोड़ा सा बोल देता हूं 2007 में मेरे साथ कुछ लोग काम करते थे अपना कोचिनी स्टार्ट किया था उस समय इनने मेरा विश्वास किया तो इस गाहों से आज़ देखन होगे तो दोस्तों निश्चित रूप से CLC विश्वास का नाम है और ऐसे हमारे अपनुक का एक आशिरवाद है वो जड़े है कि एक वट्रक्स हर दिन बढ़ता है इसके फल हर दिन बढ़ते हैं इसके फल अर दिन मीठे होते हैं थैंक्यों गार्जा एक मिन टॉर लूँआ आपका ज्यादे समय नहीं हुआ हैं सबसे पहले से सर्वन जी चोदरी के से सबसे पहले सुक्विर खिचट डाक्टर ज्यादा गावं से स्लेक्ट हुआ है मेरे को यह के गावं के बच्चों की टिप्स याद है और ए आई ट्रिपली उसके अंदर इंजिनियरिंग के अंदर हुआ कपिल खिचट हुआ यस आज वो भी आज बिल्टी में लगे वें एर फोर्स में लगें हैं बहुत यह साइंस के बच्चे हैं कि आपकी जानदार कर देते हुआ ज्यादा ने कहते हैं कि है कि अपने बच्चों को आपके में वेक्तिकत नाम एक दो का लिया है उसको बुरा मतमाना कि मेरा नाम क्यों लिया ऐसी कोई बात नहीं है सभी का नाम है सम बैटे माता है बैने बैट बाई बंदू बैटे हैं और कहें तो ऐसे भी है साब अभी भी प्रियास मेरे गाहां कि कम से कम साथ बच्चे आपके कि पर फिर उसके बाद मुझे जाने की जूड़त नहीं पड़ी तुम्में तो ब लोग अरेस क्यों मना चाहता था कि मैं आरेस बनने वालों के साथ में पड़ता था क्या बात है तो मैंने सोचा आरेस ही बनते है लोग लेकिन वह सपना मिला पुरा नहीं वह अर लाल जी सारन थे अरी सिंग जी गोदारा थे दोजन उसे वो आरेस की टेरी करते थे और मैं उन्हें के साथ रहता था वो अर्लाल जी सार्ण आरेस्टियम बन गए अरी सिंग जी दूसरे लाइन में चले गए उसी प्रकार से मेरा लड़का भी दूसरे लाइन में चला गया और विद्यावारती में और फिर आपके पास ले जाना का प्रोग्राम बनाया लेकिन उनके न नमरू से कुछ नहीं होता है शेल से मगर जाते हैं तो डौक्टर बनके घर के आते हैं वो डौक्टर बनके ने चले गया और लेक्सरार बन गया नमर तीन पर फिर तारा जिन पढ़कर के गया तो मैंने का अब उंकार जी हम सरवन जी के पास चलेंगे और आपके पास गए और बनके घर आया ये मेरा सफना पूरा हो गया अब मैं सबी से कहना चाहता हूँ कि आप धैर रखें और एक जगह ठान करके यह नहीं कि आज इस कर में चलेंगे आज उस गरमे चलेंगे यह अज इस कर में यह नहीं होना चीए यह आपके ऊपने पूर्ट को लेते हैं बुलंदी आस्मानों की परिणो को नहीं तालिम दिजाती उडानु की महेकना और महेकना तो काम है कुस्बू का कुस्ब नहीं मोताज होती कदरदानों की कौन पहुंचा है कभी अपनी आखरी मंजल तक कौन पहुंचा है कभी अपनी आखरी मंजल तक हर किसी के लिए थोड़ा आस्मान बाकी है ये तुझको लगता है तूड़ने के काविल नहीं सच तो ये है कि तेरे पंकु में अभी भी उडान बाकी है जाए हिंट जाए हिंट जाए हिंट बच्चों में और सभी गार्जनों के अंदर जो जुनून और जुजबा बरके और सही सेंस कार दे करके बच्चों को बहुत ह कि संदर कार्णाटा और हनुमान 40 वतां उसके बच्चे जौर से बर जाते थे और बच्चे इतने जौर से बरते कि उसको फीर उस तुझे उसमें निहीं उस जाती हो हमारे गाह में जो बच्चन सेलेक्शन हुआ है उनी की देन है और उनी का यह योगदान रहे मैं राकेश खिचड डोक्टर तायाचन खिचड और शुकवीर खिचड परिवार से चार डोक्टर हैं वैसे तो पूरे परिवार से हैं आठों के आठों तो मैं अभी अभी टीचर हूँ परबसर नागोर मैं ये कहना चाहूंगा कि दिल में तो मेरे भी ये इच्चा थी लेकिन तब पता नहीं था मैं जानता नहीं था और उस ट्रेक पर गया नहीं जैसे नदी में हजारों पत्थर तैरते वे अंदर गिशते वे आते हैं किसी के पास जोहरी को जब तक न फिर खीचड ये सियल सी में गए उनके बाद में इनको सरवन जी सर ने तरास करके हीरे के रूप में जो हमें प्राप परदान किया है इसके लिए मुझे बहुत कुछी है मैं तय दिल से उनका आभार वेक्त करता हूं थैंक्यू सर थैंक्यू लास्ट एक वक्ता के रूप म में और हाँ अभी मैं मेरे बच्चे को भी सियल सी में छोड़ के आ रहा हूं चलो चलो आपके अदूरे सपने आपके बच्चे से पूरे कराएंगे चल्दा मत्कुरा थैंक्यू सर मस्चिर पे सियल सी का परीचे देने के तो जरूत नहीं कि कोई प्रीचे की मोताज है नही परंतु एक सियल सी खाशित दता हूं कि आप शिक्र में जाओगे तो गली गली में आपको कोचिंग मिल जाएंगी गली गली में परंतु एक परिवार सियल सी परिवार है वो परिवार नहीं मिलेगा आपको उसकी खाशित के है कि कोचिंग में जाओगे तो आपको शिर्फ शिक्षा मिलेगी प्रब्रक्षिपी दीश यह सिज परिवार है और जो सर्वन जी है या पने बोस वह गाजन फिमा less को परिवार में शिहएल स्चा ने, हैं परन्तों CLC में शिक्षा भी मिलेगी सेंसकार भी मिलेंगे और आपको एक गार्दन मिलेगा और जो बहुत के प्रच में भौत रहों क्योंकि ताराचन और सुक भी रहते थे वहीं पास में मैं त्यारी करता था टीचर की तो बहुत एक मिलता भी था तो उनकी एक मोटिव कि वह साथ आपको कहा हों कि आप बोहत के स्पीच सुनो और आपकी तैहारी करे वह टीचर की पर तोस पीच यह मत सूनना है कि आपको तेन ठीटा वह करना है आपको शिर्फ पर शिर्फ ये सुनना है कि वो लाइन जो ट्रेक बता देना वो ट्रेक हर एजुकेशन हब है वो हर खी भी लाइन में जाते हो वो ट्रेक आपको काम यूज कर सकते हो बोस्वडा कि किस तरह के साब को यहां से जमीन से उठकर आसमान की तरफ उडान बढ़ते हो वो ट्रेक आप बोस्वडा के सीख सकते हो वह आपके बोस्वडा के चोटे-चोटे वह गुटके रखना और कभी जिन्दिकी में हतास हो जाओ वह एक गुटका अपने दिमाग में फिट करने ला वह गुटका आपको उडान दे सकता है